हेलो एवरीवन, आज है 18 अप्रैल और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं मुकेश अंबानी के मालिकाना हक वाली दो कंपनियां, एक है TV18 broadcast और दूसरी है Network18. दोनों के ही शेयर्स में आज बड़ी गिरावट आई है। 4% तक टूटा है TV18 और तकरीबन 3.5% तक गिर चुका है Network18. इनके नतीजे भी आए हैं और नतीजे काफ़ी ख़राब थे और यही वजह है कि रिजल्ट्स ख़राब होने की वजह से ये इम्पैक्ट नज़र आ रहा है। कल इनके रिजल्ट्स आए थे, वीडियो में बातचीत करेंगे इन दोनों ही कंपनियों के बारे में कि मौका बनेगा तो कहाँ पर बनेगा और कंपनी में चल क्या रहा है आके। वीडियो को शुरू करो उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो शुरुआत करते हैं हम TV18 के साथ। TV18 broadcast 30 रुपये से भी कम कीमत का ये शेयर है। एक महीने में 4% की गिरावट है, लेकिन 31 रुपये से गिर कर ये 27 तक गया था। वापस तेज़ी पकड़ ली, वापस 31 पे गया, आज वापस ये गिर रहा है। शुरुआत हो रही है कह सकते हो आप नतीजे के बाद। यहाँ पर पिछले एक साल में अगर देखें तो 60% की गिरावट है। हाई से कंपेयर करेंगे तो शायद गिरावट और भी ज़्यादा होगी। और एक चीज़ यहाँ पर आप ऑब्जर्व करो कि पहले क्या था कि गिरावट आई थी, फिर तेज़ी दिखा दी, फिर गिरावट आई थी, फिर तेज़ी दिखा दी, और उसके बाद अगर आप देखो तो दिसंबर से, मतलब इस साल की शुरुआत से अगर हम देखें तो ये लगातार ये एक डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी में है। बीच बीच में अटेम्प्ट करता ज़रूर है लेकिन सक्सेस नहीं हो पाता। जैसे कि अगर हम इस साल से ही देखें तो बीच बीच में थोड़ा बहुत अटेम्प्ट करता है तेज़ी दिखाने का, लेकिन फिर गिर जाता है, फिर अटेम्प्ट कर लिया और इस बार काफ़ी अच्छा अटेम्प्ट हुआ था, लेकिन फिर से नतीजे ख़राब आने की वजह से गिरावट शुरू हो गई। यहाँ पर TV18 के सबसे पहले रिजल्ट्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो इनके रिजल्ट्स थे वो काफ़ी ख़राब थे। 1405 करोड़ का इनका नेट सेल्स रहा, रेवेन्यू रहा, जो कि इससे पहले दिसंबर क्वार्टर में 1765 करोड़ था, तो उसके मुकाबले 20% गिरा है इनका रेवेन्यू, नेट सेल कह लो आप। इवन पिछले साल भी तकरीबन 1500 करोड़ का तो था इनका नेट सेल, तो उसके मुकाबले भी गिरावट यहाँ पर देखने को मिली है। और जहाँ तक बात करें प्रॉफिट की, तो प्रॉफिट में भी बड़ी गिरावट है। 35 करोड़ का इन्होंने मुनाफा कमाया है इस बार, जो इससे पहले 41 करोड़ का हुआ करता था, मतलब 15% की गिरावट है अगर पिछले क्वार्टर से कंपेयर करें। लेकिन पिछले साल अगर देखें तो तकरीबन 145 करोड़ का प्रॉफिट था, तो उसके मुकाबले तो गिरावट और भी ज़्यादा है। और यही वजह है कि रिजल्ट्स अच्छे नहीं हैं और शेयर में प्रेशर है। आज अगर वॉल्यूम देखा जाए तो तकरीबन 92 लाख से भी ज़्यादा की क्वांटिटी में शेयर ट्रेड होते नजर आए हमें। इतना ही नहीं, according to money control user 17% लोग कह रहे हैं कि बेच दो यहाँ पर, जबकि 83% लोग कह रहे हैं कि खरीदारी करो। इतना ही नहीं, अगर हम बात करने जाए कंपनी में सबसे पहले डिविडेंड पे चर्चा करें तो हालांकि वो पे नहीं करता है। नतीजे आ चुके हैं इनके। रेवेन्यू देखो तो पिछले 4 सालों से कोई उतना बड़ा जंप नहीं आया है रेवेन्यू में।
तो इवन क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है। प्रॉफिट देखो तो बढ़े ज़रूर थे, डेफिनेटली बढ़े थे, लेकिन अभी कम हो रहे हैं। आप खुद देखिए 2022 में जो कंपनी सालाना 872 करोड़ का प्रॉफिट दिखाया था जिसने, आज वो प्रॉफिट के नाम पर 35-40 करोड़ का क्वार्टरली प्रॉफिट कर रही, जो कि सही नहीं है, उतना अट्रैक्टिव नहीं है। और जहां तक बात करी जाए TV18 की, तो 23 का इसका पी रेशियो, कोई भी एनालिस्ट अभी खरीदारी करने की बात नहीं कर रहा। जहां तक बात करें हम शेयर होल्डिंग की, तो प्रमोटर के पास 60.40% की होल्डिंग है, 1.58 म्यूचुअल फंड के पास है, 0.02% है डोमेस्टिक के पास, 8.58% है FIs के पास। रिटेल और अदर की मिलाकर बनती है होल्डिंग 29.41%, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर 17.32% की होल्डिंग लेकर बैठे हैं। अभी के लिए मैं इतना कहूँगा कि कंपनी अच्छी है, लेकिन सस्ते दाम पर मिले तो। अगर आप ग्राफ देखोगे तो लगातार गिरता जा रहा है इनका, लेकिन मेरे हिसाब से एक सपोर्ट बनना चाहिए 25 से 30 रुपए के आसपास। इससे पहले भी अगर आप देखो तो साल 2020 में एक बेस बना था इनका तकरीबन 28-29 रुपये, 27-28 के आसपास, वहाँ से धीरे धीरे तेज़ी दिखाई थी इसने। इस बार नतीजे भले ही ख़राब आ रहे, लेकिन कंपनी न्यूज़ में ज़रूर है। कई सारे न्यूज़ अभी यहाँ पर मार्केट में चल रहे हैं कि भैया इनका कहीं ना कहीं जो बड़ा हिस्सा जो सोनी यहाँ पर आ रहा है, मर्जर हो रहा है, कई सारी अपडेट्स है। तो कहीं ना कहीं मैं मान के चल रहा हूँ कि शॉर्ट टर्म ही सही, लेकिन धीरे धीरे तेज़ी यहाँ पर देखने को मिलेगी, लेकिन अभी नहीं। अभी आज गिरा है, कल शायद थोड़ा सा और गिरेगा, और मुझे लगता है कि जो खरे बाइंग के मौके हैं वो 25 से 27 रुपये के आसपास हो सकते हैं। दूसरी कंपनी है Network18. Network18 की अगर हम बात करें तो यहाँ पर भी सेम हालत है। एक महीने में ये भी 6% गिरा है, लेकिन पहले क्या था कि गिरा वापस बाउंस बैक कर गया। अगर एक साल की बात करेंगे तो यहाँ पर 44% की गिरावट है। और आप देखेंगे तो जो सबसे बड़ा लोवेस्ट प्राइस था वो 50 रुपये के आसपास बना था, यहाँ पर वापस बाउंस बैक कर गया। मैंने पहले भी कहा था कि मुझे लगता है कि 50 का रेंज सही है बाइंग के लिए, और अभी तो जब नतीजे आ गए हैं और यहाँ पर भी कुछ खास अच्छे रिजल्ट्स नहीं है। आप देखेंगे कि 20% का रेवेन्यू इनका भी कम हुआ है। पहले 1850 करोड़ था दिसंबर में, जो घट के 1485 करोड़ है। इवन पिछले साल 1621 करोड़ था, तो उसके मुकाबले भी कम रहा है। प्रॉफिट अगर आप देखो तो कंपनी पिछले दो क्वार्टर से लॉस में है। हालांकि इससे पहले क्वार्टर में तकरीबन 7.5 करोड़ का ही लॉस था, इस बार ये बढ़कर 36.5 करोड़ हो गया है। तो लॉस ज़्यादा बढ़ चुका है यहाँ पर। जो कंपनी पहले प्रॉफिट में थी, अगर मैं आपको इनके प्रॉफिट दिखाने की कोशिश करूँ तो भैया बहुत अच्छे प्रॉफिट हुआ करते थे इस कंपनी के। अब देखिए इनके पिछले साल जो प्रॉफिट था इनका वो तकरीबन 811 करोड़ का था, इस बार क्या हो गया, ख़राब है, ये रिजल्ट्स ख़राब हैं, बढ़ रहे थे इनके प्रॉफिट, पहले लॉस में ही था ये 18, 19, 20 में प्रॉफिट में आया, 21 में और प्रॉफिट में आया, 22 में और प्रॉफिट में आया, लेकिन अभी लॉस दिखाना शुरू कर दिया है इसने। Network18 अगर हम बात करें रेवेन्यू की, तो रेवेन्यू भी पिछले कुछ सालों से वही सेम स्टोरी है TV18 वाली ही। और यहाँ पर अगर हम बात करने जाए कंपनी की, तो हालांकि पी रेशो 418 नहीं है, यहाँ पर गलत है। और जहाँ तक बात करें शेयर होल्डिंग की, तो शेयर होल्डिंग में जो होल्डिंग प्रमोटर के पास है वो 75% है। बड़े बड़े फंड हाउस अभी भी यहाँ पर उतनी बड़ी क्वांटिटी नहीं खरीद रहे हैं। म्यूचुअल फंड के पास सिर्फ 0.58% की ही होल्डिंग है, डोमेस्टिक के पास कुछ भी नहीं है। FIs के पास 5.57% की होल्डिंग है, रिटेल और अदर की मिलाकर बनती है 18.85%, जिनमें से 4.92% ही रिटेल इन्वेस्टर्स के पास है। देखो Network18 भी मुझे लगता है कि जो के रिजल्ट्स ख़राब आए हैं, जिसकी वजह से गिरावट है, शायद थोड़ी सी और गिरावट यहाँ पर आ सकती है। और जहाँ तक बाइंग के मौके हैं, मुझे लगता है कि आपकी जो नज़र है वो 45 से 50 रुपये के आसपास होनी चाहिए। अगेन मैं लॉन्ग टर्म की बात यहाँ पर नहीं करूँगा, मैं शॉर्ट टर्म के लिए भी इसको प्रीफर कर रहा हूँ। 45 से 50 बाइंग का लेवल होगा और 60 रुपये के आसपास का प्रॉफिट लेके भागने वाला लेवल होगा यहाँ पर। और दूसरी बात, खबरों का बाज़ार गर्म रहने वाला है और कौन नया इनका आता है मालिक वो देखना रहेगा यहाँ पर। हालांकि मालिक नहीं, जो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप करने का प्लान है इनका सोनी वगैरह के साथ, तो वो भी देखना रहेगा कि किस तरीके से होता है यहाँ पर। और मैं मान के चल रहा हूँ कि आने वाले दौर में चीज़ें सही होती नज़र आ सकती है इनके लिए, लेकिन अभी तो ख़राब है। अभी शॉर्ट टर्म के लिए ये गिरेगा, ठीक है, लेकिन जो खरीदारी के मौके हैं वो TV18 में मुझे 25 से 27 के आसपास लगते हैं, Network18 में मुझे वो 45 से 50 रुपये के आसपास नज़र आते हैं। और ऊपर के लेवल पर उसके बाद में प्रॉफिट बुकिंग के भी मौके होंगे। तो अगेन ये नहीं कि खरीद के भूल जाओ इसको, ठीक है, क्योंकि ये ऊपर जाएगा गिरने के लिए। बाकी मर्जी आपकी है। वीडियो को यहीं पर एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल पर अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और दोनों में से कौन सी कंपनी आपको पसंद है वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.